मैं हूं नफीसा खान, स्वागत करती हूं आपका Jeevan Kosh में। दोस्तों, अपनी मासूम सी सूरत, भोली सी अदाओं से लाखों दिलों को अपना दीवाना बनाने वाली तेजस्वी प्रकाश आज पहले की तुलना में कहीं ज़्यादा पसंद की जाने वाली सेलिब्रिटी बन चुकी हैं। जी हाँ, वैसे तो तेजस्वी ने यानी कि तेजू ने कई पॉपुलर सीरियल्स में काम किया है और कुछ सीरियल तो ऐसे भी थे जिनकी कंट्रोवर्सी सीरियल से भी बड़ी बन गई थी। इन सभी तरह के सीरियल्स में काम करने के बावजूद ज़रा ज़्यादा करीब से तेजस्वी प्रकाश को खतरों के खिलाड़ी में जानने का मौका मिला। जी हाँ, इस शो में तेजस्वी की चुलबुली बातों ने ना ही सिर्फ रोहित को उनका फ़ैन बना दिया, बल्कि दर्शकों की भी जो फ़ैन फॉलोइंग थी तेजस्वी के लिए वो भी कई गुना ज़्यादा बढ़ गई। तो आज आपकी और हमारी इसी पसंदीदा एक्ट्रेस के डाइट रूटीन और वर्कआउट के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे उनके डाइट प्लान की। तेजस्वी अपनी डाइट के बारे में कहती हैं कि मैं बहुत बड़ी फूडी हूँ। खाना गुजराती हो, थाई हो, चाइनीज़ हो या किसी भी तरह का खाना हो, मुझे हर तरह का खाना खाना बेहद पसंद है और मैं खाना देखकर कभी भी खुद पर कंट्रोल नहीं कर पाती। मेरा मानना है कि हम दिन भर इतनी मशक्क़त करते हैं, इतना काम करते हैं, किस लिए? सिर्फ पेट के लिए ही ना। और जब अच्छा खाना देखकर हम अपना दिल मारें, अपने मन को कंट्रोल में रखें तो ये ठीक नहीं है। इसीलिए मुझे जो भी पसंद होता है मैं उसे खाती ज़रूर हूँ, पर इन सब के बावजूद अगर सेहतमंद रहना है तो घर का यानी कि माँ के हाथ का खाना कभी भी मिस नहीं करना चाहिए। जी हाँ, बात करें अगर तेजस्वी के दिन की शुरुआत की तो तेजस्वी गुनगुने पानी के साथ अपने दिन की शुरुआत करती हैं। उसके बाद तेजस्वी कम से कम 45 मिनट वर्कआउट करना पसंद करती हैं और अगर वो वर्कआउट नहीं कर पाती तो वो साइकिलिंग करने के लिए बाहर निकल पड़ती हैं, क्योंकि उन्हें सुबह सुबह की साइकिलिंग करना काफ़ी भाता है। लेकिन जब वो शूटिंग में बिजी होती हैं तो उनके दिन की शुरुआत थोड़ी अलग होती है। जी हाँ, सुबह नहा धोकर शूटिंग पर जाने से पहले वो पीती हैं एक कप आंवला जूस, जो कि अंदर से उनको फिट रखता है, उनके इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। उसके कुछ देर बाद वो लेती हैं एक ग्लास दूध और साथ ही लेती हैं एक चम्मच घी, जो कि वो अपनी माँ की ख़ास सलाह पर लेना पसंद करती हैं। और उसके बाद वो पहुंचती हैं शूटिंग के लिए। शूटिंग क्योंकि काफ़ी सुबह शुरू हो जाती है, इसीलिए वो नाश्ता अपना साढ़े आठ साढ़े नौ बजे के बीच में शूटिंग सेट पर पहुंचकर करती हैं। और नाश्ते में उन्हें जो घर का नाश्ता होता है टिपिकल, वो बहुत पसंद है, जैसे पोहा, उपमा, थेपला, चीला, ये सारी चीज़ें वो काफ़ी पसंद करती हैं। मिड मॉर्निंग की बात की जाए तो मिड मॉर्निंग में वो कुछ फ्रूट्स लेती हैं। दोपहर के लंच में वो लेती हैं प्रॉपर मील, जिसमें रोटी होती है, सब्ज़ी होती है, दाल चावल दही सलाद सब कुछ होता है। शाम को चार बजे वो एक बार फिर से कुछ हल्का फुल्का खाना पसंद करती हैं और रात को आठ बजे तक वो अपना डिनर करने की पूरी पूरी कोशिश करती हैं। डिनर में वो चिकन या फ़िश खाना काफ़ी पसंद करती हैं। तेजस्वी कहती हैं कि अगर कोई मुझसे ये पूछे कि मेरा फेवरेट फूड कौन सा है तो मेरा फेवरेट फूड वो सब है जो मेरे सामने है। खाने की बात अगर शुरू होती है तो वो मेरी तरफ से कभी भी ख़त्म नहीं होगी, क्योंकि मैं खाने की काफ़ी शौकीन हूँ। अब इतना खाने के बावजूद भी तेजस्वी इतनी पतली दुबली क्यों हैं? तो इसके पीछे तेजस्वी वजह मानती हैं अपने बिजी शेड्यूल को। वो कहती हैं कि हमें दिन भर इतना काम करना होता है, इतना दौड़ना होता है कि चलते फिरते हमारी वर्कआउट यूं ही हो जाती है। बात करें अगर तेजस्वी के प्रॉपर वाले वर्कआउट की, तो तेजस्वी कहती हैं कि वो कभी भी प्रॉपर वर्कआउट नहीं करती, अपने किसी ख़ास सीरियल के लिए, ख़ास शो के लिए वो वर्कआउट करना पसंद करती हैं। एक वक्त था जब वो नई नई सीरियल्स में आए थे, उनके पास टाइम हुआ करता था, तो वो सुबह 45 मिनट, जैसा कि हमने शुरू में ही बताया था कि वो 45 मिनट का वर्कआउट पहले ज़रूर किया करती थी, लेकिन अब वो अपने शो के हिसाब से, अपने शेड्यूल के हिसाब से ही वर्कआउट कर पाती हैं। लेकिन इन सब के बावजूद तेजस्वी को योगासन, प्राणायाम, मेडिटेशन, स्विमिंग, रनिंग, डांसिंग, ये सारी चीज़ें ही करना काफ़ी पसंद है और जैसे ही उन्हें टाइम मिलता है वो अपने ये सारे शौक़ पूरे ज़रूर करती हैं। उनका एक सीरियल था पहरेदार पिया की, आपको याद होगा, ये काफ़ी कंट्रोवर्सी में फंस गया था शो। इस शो के लिए तेजस्वी ने काफ़ी वर्कआउट किया था क्योंकि उन्हें 18 साल की लड़की का किरदार अदा करना था। इसके अलावा जब उन्हें खतरों के खिलाड़ी के शूट के लिए जाना था तो भी तेजस्वी ने काफ़ी वर्कआउट किया था, क्योंकि फियर फैक्टर शो में जाने से पहले ये बेहद ज़रूरी था कि उनकी बॉडी टोन हो, वो काफ़ी फिट हो, ताकि वो हर स्टंट को बखूबी कर सकें। और हर स्टंट उन्होंने बखूबी किया भी था और ये हम सब ने देख लिया कि वो हर काम काफ़ी डेडिकेशन के साथ करती हैं। ऐसा हम सिर्फ टीवी पर ही देख कर नहीं कह रहे हैं, बल्कि ये बात उनके कलीग, उनके पेरेंट्स और उनके जानने वाले जो भी लोग उन्हें करीब से जानते हैं वो सब मानते हैं। वो कहते हैं कि तेजस्वी जो भी काम करती हैं उस पर जी जान लगा देती हैं, पूरी डेडिकेशन लगा देती हैं और नई नई चीज़ों को सीखने का भी काफ़ी शौक़ रखती हैं। लेकिन हाँ, एक चीज़ उन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं है, वो है वक्त की पाबंदी। वो बिल्कुल भी पंचुअल नहीं है और इस आदत से वो बिल्कुल परेशान भी नहीं है। बात करें अगर तेजस्वी के फिटनेस मंत्रा की, तो उनका एक ही मंत्र है, खूब खाओ और जमकर मेहनत करो। वैसे लॉकडाउन के दौरान तेजस्वी को देखकर यही लगता है कि उन्होंने अपने इस खाली समय का बहुत अच्छा सदुपयोग किया है और वो काफ़ी ज़्यादा फिट नज़र आ रही हैं। तो ये था तेजस्वी प्रकाश का वर्कआउट रूटीन और डाइट प्लान। उम्मीद करते हैं उनके बारे में ये जो ख़ास जानकारी थी वो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। और अगर ये जानकारी पसंद आई है, इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें Jeevan Kosh को और देखते रहें Jeevan Kosh.